हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर A.K.Singh और आज फिर हम EMRS library की तैयारी करेंगे। और EMRS library में आज क्या देखेंगे, Electronic स्पेस यानी स्पेशल फंक्शन और स्पेशल जो चीज़ें हैं उसके बारे में समझेंगे, यानी स्कोप्स एंड Types. लिखिए क्या, यानी कि कल हमने क्या पढ़ लिया था, जो रेफरेंस और इंफॉर्मेशन सोर्स थे उसमें क्या करना है, प्रिंट एंड नॉन प्रिंट सब सब याद है, सारी सारी चीज़ें समझ ली, इंफॉर्मेशन सोर्सेज और सर्विसेज क्या होती हैं वो सारी समझ ली थी। आज हम चलेंगे थोड़ा सा आगे, यानी कि Electronic Special Features scopes Types पढ़ेंगे। ठीक है, किसके, Electronic इंफॉर्मेशन के। ये यानी कि इसमें देखो टॉपिक में जो मेन हेडिंग होता है उसमें आपको सारी चीज़ें पता चल जाती है। यानी जो हमने क्या पढ़ा, प्रिंट एंड नॉन प्रिंट पढ़ा, उसमें क्या पढ़ा था, नॉन प्रिंट में Electronic पढ़ा था और Electronic में उसके स्पेसिफिक यानी स्पेशल फंक्शन क्या है, Scope क्या है, Types क्या है, उसके बारे में पढ़ना है। फिर क्या है इसके अंदर हमें पढ़ना है, हमें Nature, Characteristic, टेस्टिक, utility, आवश्यकता एक तरह से, या नीड कह लीजिए, evaluation of different types of information, information sources, physically format, authority, content and utility. ठीक है, अब इसे थोड़ा-थोड़ा धीरे-धीरे समझेंगे। यानी कि आज चल रहे हम Electronic पे, कल आपको पढ़ना है इसमें से, इसके बाद पढ़ना है नॉन डॉक्यूमेंटिंग ऑथर यानी कि इंफॉर्मेशन सोर्स, और कल आपका जो ये है रेफरेंस वाला भी ख़त्म हो जाएगा, तो फिर आपका सेकंड यूनिट, फिर थर्ड और फोर्थ आ जाएगी। चलिए, तो सबसे पहले हम लेके चलते हैं, एक एक टॉपिक पे कवर करते हैं जिससे आपको क्या है समझ में आ जाए। सबसे पहले लेके चलते हैं अपना Electronic Special Features, scope and types, ये है टॉपिक। अब आप मुझे एक चीज़ बताइए, मैंने आपको क्या बताया था, रेफरेंस एंड इंफॉर्मेशन सोर्सेज, यानी इंफॉर्मेशन सोर्सेज में आपको मैंने दो चीज़ कॉन्सेप्ट क्लियर कर रहे थे, एक था print and non print. Print में क्या था, जितनी भी किताबें विताबें थी, न्यूज़पेपर थे, सारी चीज़ें आपको देखने में मिली थी। और नॉन प्रिंटेड में क्या था, नॉन प्रिंटेड में आपको जितने भी यानी ब्रॉडकास्ट, रेडियो, टीवी, इस तरह की चीज़ें आपको देखने को मिल रही थी। तो वो क्या हो गया, वो Electronic फॉर्म हो गया, यानी इंटरनेट आपका Electronic फॉर्म हो गया। तो क्या है, वो Electronic फॉर्म हो गया। तो इस उसमें क्या है स्पेशल उसके फीचर्स क्या, देखो अब जब Electronic फॉर्म में जब हम क्या करेंगे, इंफॉर्मेशन को क्या है, इंफॉर्मेशन सोर्स के तौर पर देखेंगे, तो उसमें क्या है भाई, आप ये बताओ, आप library में जाकर किताब को पढ़ना पसंद करेंगे आज के टाइम पर, यानी कि या फिर आपको, चलो इसे छोड़ दो, और एक और एग्जांपल, यानी कि library से रिलेटेड मैं आपको कहूँ कि जी बारह बजे या फिर एक बजे रात के एक बजे आपको क्या करना है, इन, इस किताब से इंफॉर्मेशन ढूंढनी है, तो आप library में जाओगे? नहीं, उसे क्या करोगे, यानी कि आपके पास अगर डिजिटल library का एक्सेस है तो क्या करोगे, डिजिटल library या वर्चुअल library से आप क्या करोगे, उस library से उस किताब को क्या करोगे, एक्सेस करोगे और कहीं ना कहीं पढ़ लोगे। तो क्या हुआ, ये इसका स्पेशल फीचर हुआ, यानी कि Electronic फॉर्म में जितने भी हमें इंफॉर्मेशन सोर्सेज मिलते हैं उसको हम कहीं भी कभी भी किसी भी स्थिति में हम पढ़ सकते हैं। यानी कि एक कहानी twenty four into seven into three sixty degree three sixty five में हम उसका क्या कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन को प्राप्त कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन को यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि इसके फीचर्स आपको एक ही इस एग्जांपल से समझ में आ गए होंगे। अब क्या है इसके Scope क्या है, क्या है Scope क्या है, Scope को हिंदी में क्या कहेंगे, अगर हम हिंदी अनुवाद लेके चलें बच्चों के लिए तो Scope को हिंदी में क्या कहते हैं, सोचो थोड़ा सा, Scope को हिंदी में क्या कहोगे, यानी कि जो स्कोप्स होते हैं उसको हिंदी में क्या कहेंगे बताओ, दायरा। किसका दायरा क्या है, दायरा ही तो कहते हैं भाई, Scope को दायरा ही तो कहते हैं, दायरा या क्षेत्र कह लीजिए, Scope क्षेत्र मान लेते हैं, क्षेत्र। अब Scope क्या है इसका, यानी कि Scope इसका ये है कि ये जो है Electronic फॉर्म है, ये आपके जब तक इंटरनेट है, यानी कि ये क्या है, Scope इसका है, तो इसका यानी कि क्षेत्र या दायरा क्या होगा, क्षेत्र या दायरा एक तरह से ये होगा कि ये क्या है, डिजिटल फॉर्म में है। ये क्या है, आपको किस फॉर्म में मिलेगा, ये आपको कहीं ना कहीं Electronic फॉर्म में मिलेगा। इसका ये दायरा है, इसका ये क्षेत्र है, यानी कि ये इस क्षेत्र में यानी कि पूरी दुनिया में Electronic के रूप में मिलेगा, कहीं भी आपको क्या है यानी कि प्रिंटेड रूप में नहीं मिलेगा। अब Types पे लेके चले तो Types में सारे के सारे Electronic फॉर्म में क्या आ जाएंगे, आपका इंटरनेट आ जाएगा, आपका रेडियो आ जाएगा, या फिर आपका ब्रॉडकास्ट आ जाएगा, या फिर आपका और कौन सा आएगा, जर्नल यानी ई जर्नल्स आ जाएंगे, यानी कि ये सारे के सारे आपके जो आपको लिखवाए थे मैंने वो आ जाएंगे। ठीक है, अब चलते हैं हम अपने nature characteristic, nature characteristics, utility and evaluation, मूल्यांकन। पहले इन चार पार्ट को पढ़ेंगे। ठीक है, अब Nature किस तरह का है भैया ये बताओ आप। Electronic जो चीज़ें हैं यानी कि Electronic इंफॉर्मेशन Sources है, उसका Nature किस तरह का है, उसकी प्रकृति किस तरह की, उसकी प्रकृति कहीं ना कहीं आपको उसके लिए एक फ़ोन की ज़रूरत है, एक कंप्यूटर की ज़रूरत है, एक टैबलेट की ज़रूरत है, यानी कि हर उस वस्तुओं की ज़रूरत है जो कि उसे एक्सेस कर पाए। यानी कि उसकी प्रवृत्ति इस तरह की है, वह हमें सूचना हमें हर वक्त प्रदान कर सकता है। यानी कि वह क्या है, वह हमें उस यानी कि उसकी प्रकृति ऐसी है कि वह हमें सूचना हमें हर वक्त प्रदान कर सकता है with the help of you, यानी कि जो उसके एक तरह से सहयोग कर सके, यानी कि जो उसे उस आइटम को क्या कर पाए, सहयोग कर कर उस आइटम को आपको सूचना प्रदान कर पाए, तो वो आपके कहीं ना कहीं इस रूप में माना जाएगा। फिर दूसरा आएगा Characteristics. Characteristics क्या है, यानी कि उसकी Characteristics क्या होती है, तो Characteristics क्या हो गई, उसकी हो गई विशेषता, यानी कि विशेषता हो गई। अब विशेषताएं क्या होंगी भाई, विशेषता सब अभी मैंने क्या बताया, twenty four into seven into three sixty five, यानी कि इसकी विशेषता है, कभी भी कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं। यानी कि हमें क्या है अपने यानी कि समय की बचत। सबसे पहले मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, समय यानी कि टाइम सेविंग, टाइम सेविंग, ठीक है, टाइम सेविंग है, twenty four into seven access कर सकते हो, सूचना को जल्दी प्राप्त कर सकते हो, सूचना के लिए इधर उधर भागना नहीं पड़ेगा, ये सारी आपको इसमें विशेषता मिल जाएंगी। फिर आती है utility, यानी कि utility क्या होगी इसकी, utility बताओ। अगर आपसे कोई पूछने लगे utility क्या होगी इसकी, तो utility में क्या बताओगे आप, बताओ। utility सोच के देखिए, utility यानी कि उसकी उपयोगिता, इसकी उपयोगिता क्या है? उपयोगिता ये है कि ये कहीं भी, इसे हम क्या कर सकते हैं, इसे हम कभी भी प्राप्त कर सकते हैं। इसके इसके लिए हमें क्या सम, यानी कि ये क्या कर रही है, हमारी उपयोगिता में क्या है, क्योंकि ये हमारे आज के दैनिक जीवन के मांग है। ये हमें क्या कर रहा है, कहीं ना कहीं हमें हमारे समय को बचाने के लिए इसको हम क्या कर रहे हैं, उपयोग कर रहे हैं। इसको हम कहीं ना कहीं अपने प्रॉफिट के लिए, अपने क्या है जो जो लाभ है उसको भोगने के लिए, उसकी उपयोगिता के लिए हम इसको क्या कर रहे हैं, इसको, इस सुविधा को एक तरह से प्राप्त करें। आखिरी बचता है मूल्यांकन। यह क्या करती है, यानी कि किसी भी चीज़ का मूल्यांकन हो गया, यानी इवेलुएशन हो गया, तो इसमें क्या करेंगे हम, उसमें क्या देखेंगे कि एक तरह से ये मान के चलिए कि किसी भी पर्पज़, यानी कि हम क्या करते हैं, इस को इसलिए यूज़ करते हैं जिससे हम क्या कर रहे हैं, यानी कि मिला जुला के हम क्या कर रहे हैं, इसमें हम अपने समय को बचाने के लिए, अपनी जो आवश्यकताओं को पूरे करने के लिए और इन सब चीज़ों को देखने के लिए पढ़ रहे हैं। नेक्स्ट चलते हैं आपका different type of information information sources को पढ़ते हैं। सोर्सेज जिसमें कौन कौन सा है, physical, physically, formats, authority, content and utility, ठीक है, sorry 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 utility, utility. तो ये हम पढ़ेंगे। तो यानी different type of information sources आपको कई बार मैंने बता चुके हैं, यानी कि डिफरेंट टाइप ऑफ सोर्सेज में सीधे सीधे आपको दो कैटेगरी में बांट देना है, प्रिंट एंड नॉन प्रिंट। यानी कि डिफरेंट टाइप ऑफ सोर्सेज में क्या है, प्रिंट एंड नॉन प्रिंट। फिर प्रिंट एंड नॉन प्रिंट में क्या, यानी कि उसमें अगर आपको अगर इंफॉर्मेशन सोर्सेज में लेके चलना है तो आपको तीन चीज़ याद करनी होंगी।
Primary sources and secondary sources and tertiary sources, यानी प्राथमिक स्रोत, द्वितीय स्रोत एंड तृतीय स्रोत। प्राथमिक स्रोत, द्वितीय स्रोत, तृतीय स्रोत में आपको कहानी सारी समझ में आ जाएगी, यानी कि डिफरेंट टाइप ऑफ सोर्सेज में प्रिंट एंड नॉन प्रिंट। फिर आपको अगर और कैटेगराइज करना है तो यानी कि प्राथमिक, द्वितीय, तृतीय स्रोत में आ जाएंगे, यानी कि different type of information sources होंगे। फिर आ जाएगा फिजिकली फॉर्मेट हो जाएगा, फिजिकल फॉर्मेट में सारा का सारा आपका क्या आपकी बुक्स, यानी कि जितना ही फिजिकली फॉर्मेट आपको क्या कर रहा है इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा रहा है, वो सारी की सारी इसके अंदर आ जाएंगी। दूसरा क्या है Authority का, यानी कि जिसमें क्या है किसी भी Authority की इंफॉर्मेशन हमें प्राप्त होती है वो सारी की सारी इसके अंदर आ जाएंगी। नेक्स्ट क्या है Content. Content क्या होगा, यानी कि जितना भी क्या होगा हमें क्या है सूचना, हमें किसी विशेष का या विशेष चीज़ की इंफॉर्मेशन हमें प्रोवाइड करा रही है वो सारी इसके अंदर आ जाएगी। और लास्ट बचता है आपकी utility, यानी कि उसकी क्या, अभी क्या बताया था मैंने आपको, बताओ, उपयोगिता, यानी कि उसकी उपयोगिता क्या है भाई, इंफॉर्मेशन सोर्सेज की उपयोगिता क्या है, ज्ञान को बढ़ाने के लिए। और कहीं ना कहीं आप क्या करते हो, यानी कि इंफॉर्मेशन सोर्सेज को हम क्यों उपयोग करते हैं, हमें अपने ज्ञान को विकास करना है, हमें अपने ज्ञान को बढ़ाना है, हमें अपने ज्ञान के जो दायरा है, यानी कि अपने जो अपने ज्ञान का जो दायरा है उसे बढ़ाने के लिए इन सब चीज़ों को यूज़ करते हैं। तो ये था आपका आज का टॉपिक। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.